Hello and welcome back friends to this new video. आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे एक laptop charger जिसमें एसी करंट आ रहा है उसको ठीक किया जा सकता है। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये मेरे पास एक laptop charger है, ये third party charger है, ये ओरिजिनल charger नहीं है। जैसे कि आपके पास भी ऐसा कोई charger होगा जो आपने ओरिजिनल charger के ख़राब होने पर ली होगी। तो आप ऐसे देख सकते हैं कि इसमें इस पिन में करंट आ रहा है। मैं इस टेस्टर से दिखा रहा हूँ और ये करंट आपके laptop में भी हर मेटालिक पार्ट में फील होती है, तो इससे शॉक लग सकता है, साथ में आपके laptop की बैटरी भी डैमेज हो सकती है। तो मैं इसको laptop में लगा के भी दिखा रहा हूँ आपको। इस तरह से मैं इस laptop के किसी भी एच डी एम आई या यू एस बी पोर्ट जिसमें मेटालिक पार्ट है उसमें मैं इस टेस्टर को टच करके दिखा रहा हूँ। तो ये देखिए, इसमें करंट आ रहा है। तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप इसको सही कैसे कर सकते हैं। इसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि आपके घर पे earthing का ना होना, प्रॉपर ग्राउंड वायर कनेक्शन ना होना, या फिर ये कॉर्ड भी ख़राब हो सकता है, या अल्टीमेटली charger के अंदर ही कुछ बिगड़ा हो सकता है। तो पहले मैं इस कॉर्ड को टेस्ट करूंगा कि इसमें सारे के सारे कनेक्शंस सही से आ रही है, क्या ये ग्राउंड वायर कनेक्टेड है, क्या earthing प्रॉपरली है। तो इसके लिए मैं एक मल्टीमीटर ले लेता हूँ और इसके तीनों पिनों में से एसी वाले पिन में ये न्यूट्रल है और दूसरा वाला ये लाइव है। इन दोनों में तो नॉर्मल करंट आनी चाहिए। तो आप देखें ये 225 वोल्ट्स ये इन दोनों में आ रही है। और अगर earthing सही है तो इसमें earthing और लाइव वायर को अगर टेस्ट करेंगे तो भी ये प्रॉपर वोल्टेज दिखाएगा, यानी कि इस कॉर्ड की हालत भी ठीक है और earthing भी प्रॉपर है। अब चलते हैं charger की तरफ। इस charger को अगर हम देखें तो ये जो नेगेटिव पिन है और ये ground पिन है, इन दोनों के बीच में कनेक्शन अगर हो अंदरूनी तो ही ये करंट नहीं आएगी इसमें। तो मैं चेक करके देखता हूँ मल्टीमीटर से कंटिन्यूटी टेस्ट कि इन दोनों के बीच में कोई कनेक्शन है या नहीं, क्योंकि लगभग ज़्यादातर third party chargers में ये देखा गया है कि ये जो ground पिन है एसी वाले साइड में, ये कहीं भी कनेक्टेड नहीं होता। इसके जो चेसिस के साथ में जो नेगेटिव कनेक्शन है उसके साथ में ये ग्राउंड वायर कनेक्टेड नहीं होता। तो हमें इसके लिए इसे खोल कर देखना होगा।
तो इस तरह से आप किसी भी स्क्रू ड्राइवर की मदद से या चाकू की मदद से इसे धीरे धीरे खोल सकते हैं। तो इस तरह से देखिए कि इस एसी वाले प्लग के साइड में जो ground pin है उसका जो सर्किट में कोई कनेक्शन है या नहीं, पहले ये चेक कर लेते हैं। तो जितना कि मुझे दिख रहा है ये पिन कहीं पे भी कनेक्टेड नहीं है। ऐसा लग रहा है कि ये नीचे सर्किट में कनेक्शन बना रही है, लेकिन इसका जो पिन का पार्ट है वो लग रहा है कि टूटा हुआ है। तो जैसे कि मैंने इसको निकाल कर थोड़ा सा उठा लिया है पिन को, तो आप देखिए कि ये पिन कहीं पे भी कनेक्टेड नहीं है। और यहाँ पे मैंने चेक किया तो बोर्ड के पीछे भी मुझे कोई ground की कनेक्शन नहीं दिखी। ये दोनों एसी के पॉइंट्स हैं। तो इसका मतलब इसका ground कनेक्शन बन नहीं रहा है। इसके चेसिस के साथ में जो नेगेटिव है उसमें ये करंट आ रही है, जिसके वजह से इन दोनों के बीच में कोई कनेक्शन ना होने के वजह से ये करंट laptop तक ट्रेवल कर रही है। तो हमें बस ये करना होगा कि इसके ground और इसके नेगेटिव चेसिस के साथ में एक जंपर वायर से कनेक्शन कर देना होगा। ये देख रहे हैं, ये नेगेटिव जो डीसी साइड है, इस पे ये जो नेगेटिव वायर है इसी पे हमें कनेक्शन करना है। तो कोई भी वायर ले लेंगे और उसको सोल्डरिंग करके प्री सोल्डर अप्लाई कर लेंगे और इसके ground वाले जो एसी साइड में ground वाले पिन है उस पर ये सोल्डर कर लेंगे। इसके बाद इस वायर को सुरक्षित तरीके से इसके अंदर से लेते हुए दूसरे साइड यानी कि डीसी वाले साइड में लेकर जाएंगे। ध्यान रखें कि ये वायर कहीं से कटा हुआ ना हो, जिससे ये किसी और चीज़ में टच ना हो। तो मैं इसे अंदर से निकालते हुए डीसी वाले साइड में इस नेगेटिव वायर के सामने लेके आता हूँ और इसे नेगेटिव डीसी वाले कनेक्शन में जॉइन कर देता हूँ इस तरह से। बहुत ही सिंपल है। अब ये प्रॉपर हो चुका है। अब हम इसे पैक कर लेते हैं जैसे पहले था। आप इसमें हॉट ग्लू या सुपर ग्लू का यूज़ भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे बस टेप लगा के आपको दिखाने के लिए ले रहा हूँ। तो मैंने ये charger यहाँ रखा है। पहले हम इसे टेस्ट करके देखेंगे। मैं आपको दिखाता हूँ कि करंट आ रहा है या नहीं। देखिए charger ऑन है।
अब मैं पिन पे दिखाता हूँ कि एसी करंट इसमें आ रहा है या नहीं, जो पहले आ रहा था। तो अब इसमें मैं टेस्टर लगा के आपको दिखा रहा हूँ। तो ये देखिए, टेस्टर नहीं जल रहा है, यानी कि प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। जो लीकेज करंट थी इसके चेसिस नेगेटिव से होते हुए ग्राउंड पे पहुंच गई है सेफली। और इसको मैं laptop पे भी लगा के आपको पोर्ट्स में या मेटेलिक पार्ट में भी चेक करके दिखा रहा हूँ। तो ये देखिए, मैंने एक मेटेलिक पार्ट पे इसको चेक किया तो यहाँ कोई करंट नहीं आ रहा है, जबकि पहले ये करंट आ रहा था। तो ये charger सही हो गया। तो बस यही है कि आप ओरिजिनल charger ही यूज़ करें। अगर आपके पास विकल्प नहीं है और आपने third party charger यूज़ किया है और आपको ऐसा लग रहा है कि laptop के मेटेलिक पार्ट्स में आपको टच करने से अचानक शॉक लग रहा है या कुछ करंट जैसा फील हो रहा है, तो आप तुरंत ही पहले अपना earthing चेक करें कि घर पे आपका earthing है या नहीं, और अगर है तो charger चेक करें और ये सिंपल सा ट्रिक आप यूज़ कर सकते हैं। तो नए नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर लें। Till then, good bye.